हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को क्लियर करने वाले हैं, जो कि इस प्रकार से। क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन क्या है कि मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं और भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकार का वर्णन करें कि भारतीय इतिहास में जो मौलिक अधिकार लिखे गए हैं उसका क्या वर्ण, क्या मतलब है, उसको बताना है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझने का प्रयास करते हैं दोस्तों कि आखिर मौलिक अधिकार होता क्या है। क्या समझेंगे कि मौलिक अधिकार होता क्या है। ठीक है, अब देखिए अगर मौलिक अधिकार की बात करें ना तो मौलिक अधिकार एक ऐसा अधिकार होता है ना जो संविधान के द्वारा उस देश के लोगों को प्राप्त होता है, जिसके तहत जो लोग स्वतंत्र होते हैं, लोगों को शिक्षा का अधिकार होता है, स्वतंत्रता का अधिकार होता है, समानता का अधिकार होता है, धर्म के लिए अधिकार होता है। ठीक है, तो ये सब अधिकार जो है ना संविधान के तहत लोगों को दिया जाता है। तो उसी अधिकार को हम लोग क्या कहते हैं, मौलिक अधिकार कहते हैं। ठीक है, जैसा कि मान लीजिए कहा जाता है ना कि लोग रंग भेद के नीति कर, करते हैं, मतलब रंग के आधार पे लोगों से भेदभाव करते हैं, है ना। तो वैसा भेदभाव अगर किसी के साथ वैसा भेदभाव होता है ना तो वो क्या कर सकता है, उसके खिलाफ केस कर सकता है। ठीक है, या तो मान लीजिए मैं किसी स्कूल में पढ़ा रहा हूँ, मैं किसी स्कूल में पढ़ा रहा हूँ और मेरा मन वहाँ पे नहीं लग रहा है, मुझे लग रहा है कि नहीं वहाँ पे अब छोड़ देना चाहिए, मुझे इनकम नहीं मिल रहा उस तरह से, तो मुझे लग रहा है कि मैं वहाँ पे छोड़ दे दूँ। ठीक है, लेकिन वहाँ का जो टीचर है ना वो जो मुझे ज़बरदस्ती पकड़ के रख रहा है कि नहीं आपको जाने नहीं देंगे। ठीक है, तो ये अधिकार प्राप्त होता है लोगों की कि आप स्वतंत्र हैं, आप कहीं भी जा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको दबोच करके रखा जाए, आपका शोषण किया जाए। ठीक है, तो वहाँ से जो है ना आप क्या कर सकते हैं, निकल सकते हैं। ठीक है, ये आपका अधिकार होता है। तो यही अधिकार को हम लोग क्या कहते हैं, मौलिक अधिकार कहते हैं। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि कितने प्रकार का मौलिक अधिकार हम लोगों को प्राप्त होता है और क्या-क्या मौलिक अधिकार है और इसके तहत जो है ना क्या-क्या चीज़ बताए गए हैं, हर चीज़ को हम लोग डील करेंगे। ठीक है, लेकिन देखिए अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है टेलीग्राम का लिंक दिया रहेगा, वहां से आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाएं, जहां पे आपको पीडीएफ मिलेगा। ठीक है, वहां पे जाने के बाद मुझे मैसेज करें, मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा। ठीक है, तो चलिए आगे हम लोग जानते हैं कि मौलिक अधिकार किसको कहते हैं। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, भूमिका लिखेंगे। क्या लिखेंगे, भूमिका कि मौलिक अधिकार किसको कहें। तो देखिए बताया जाता है कि मौलिक अधिकार वह मूल अधिकार होते हैं, मौलिक अधिकार जो है वह मूल अधिकार होता है जो किसी भी देश के संविधान के द्वारा, जो किसी भी देश के संविधान द्वारा जो है ना नागरिकों को प्रदान किया जाता है। किसको, देश के संविधान द्वारा जो है नागरिकों को दिया जाता है। ठीक है, बताया जाता है कि मौलिक अधिकार का वर्णन भारतीय संविधान के भाग तीन अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक किया गया है। अगर मौलिक अधिकार का वर्णन की बात करें तो मौलिक अधिकार का वर्णन जो है ना भारतीय संविधान के भाग तीन से लेकर के, ठीक है, भाग तीन में जो है ना अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक में किया गया। ठीक है, बताया जाता है कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया और ये भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकार है ये कहां से लिया गया, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया। ठीक है, ये चीज आपको भूमिका में क्लियर कर देना। मतलब भूमिका से हम लोग को ये समझना है कि मौलिक अधिकार वैसा अधिकार होता है जो लोगों को अपने जीवन यापन करने के लिए जो है ना क्या देता है, विशेषाधिकार देता है। क्या देता है, विशेष प्रकार का अधिकार देता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मौलिक अधिकार कहते हैं, ठीक है। अब देखिए हम लोग समझते हैं ना कि आखिर मौलिक अधिकार जो है, मौलिक अधिकार मान लीजिए सरकार दे दिया तो उसका क्या महत्व है, मौलिक अधिकार का कोई महत्व होगा तब तो। तो चलिए जानते हैं कि क्या महत्व है मौलिक अधिकार का। देखिए बताया जाता है कि मौलिक अधिकार वह अधिकार है जो मनुष्य के जीवन के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है, इसके बिना मनुष्य का जीवन संभव नहीं है। देखिए बताया गया क्या कि मौलिक अधिकार वह ऐसा अधिकार होता है ना जो मनुष्यों के जीवन के लिए क्या होता है, अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है। क्या होता है, अत्यधिक महत्वपूर्ण होता है। इसके बिना जो है ना मनुष्य का जीवन संभव नहीं है। इसके बिना क्या है, मनुष्यों का जीवन संभव नहीं है। यह अधिकार नागरिकों को संविधान द्वारा दिया जाता है, ठीक है। और यह जो अधिकार है वो नागरिकों को कौन देता है, संविधान देता है। कौन देता है, संविधान देता है, ठीक है। देखिए बताया गया है कि मनुष्य के विकास के लिए, मनुष्य के विकास के लिए कोई भी व्यक्ति है उसके विकास के लिए जो है मौलिक अधिकार क्या है, आवश्यक है। अगर मान लीजिए उसके पास मौलिक अधिकार नहीं है तो वह विकास नहीं कर पाएगा, लोग उसका शोषण करेंगे, उसका हनन करेंगे, ठीक है, उसके मौलिक अधिकार का हनन करेंगे, है ना। तो मनुष्य के विकास के लिए जो है ना मौलिक अधिकार क्या है, आवश्यक है, ठीक है। तभी मनुष्य क्या कर सकता है, समाज में विकास कर सकता है, ठीक है। इसके बिना समाज में विकास नहीं हो सकता और मौलिक अधिकार के बिना जो है ना समाज में विकास नहीं हो सकता है, ठीक है। देखिए बताया गया है कि इसमें जो है ना सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि संसद जो है ना मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकता है और यह शक्ति जो है ना केवल संविधान सभा के पास होता है। कहा गया क्या कि मान लीजिए मौलिक अधिकार है तो उसमें अगर कोई सुधार करना है ना तो संसद इसमें कुछ कार्य नहीं कर सकता है। इसका जो जिम्मेदारी जो होता है ये केवल कौन कर सकता है, संविधान सभा कर सकता है, ठीक है। कोई सुधार करेगा तो कौन करेगा, संविधान सभा करेगा, उसके अलावा कोई भी इसमें संशोधन नहीं कर सकता, ठीक है। इन अधिकारों का उल्लंघन नहीं किया जा सकता, ठीक है। ये जो अधिकार है, मौलिक अधिकार है, इसका उल्लंघन नहीं किया जा सकता है। मौलिक अधिकार न्याय योग्य है जो समाज में सभी व्यक्तियों के समान रूप से प्राप्त है। अगर मौलिक अधिकार की बात करें तो ये जो है ना एक न्याय के जैसा है जो समाज में हर व्यक्तियों के लिए क्या है, समान है। ऐसा नहीं है कि जो अमीर है उसके लिए अधिक है और जो गरीब है उसके लिए कम है, ये सबके लिए क्या है, समान है, एक समान है, ठीक है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मौलिक अधिकार कहते हैं। और हम लोग समझ गए कि मौलिक अधिकार का क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं कि कितने प्रकार के मौलिक अधिकार होते हैं, ठीक है। देखिए बताया गया दोस्तों कि भारतीय नागरिकों को छह मौलिक अधिकार प्राप्त है। भारतीय नागरिकों को जो है ना छह प्रकार का मौलिक अधिकार प्राप्त होता है। पहला अधिकार होता है समानता का अधिकार, कौन सा, समानता का अधिकार, ठीक है। दूसरा अधिकार होता है स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा होता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा होता है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, इसको धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार भी बोलते हैं, ठीक है। पांचवा होता है शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, क्या होता है, शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार या तो संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार।
फिर छठा होता है दोस्तों संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अनुच्छेद बता दिया गया कि पहला जो है समानता का अधिकार वो अनुच्छेद चौदह से लेकर के अठारह तक में है, स्वतंत्रता का अधिकार जो है उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस से लेकर के बाईस तक में है। तो ये आपको पूरा यहाँ पे डिटेल से बता दिया गया, उसको आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग जानते हैं कि आखिर समानता का अधिकार हम लोग किसको कहते हैं। अब देखिए समानता के वर्ड से ही आप लोग समझ गए होंगे कि किसको हम लोग समानता का अधिकार कहते होंगे, ठीक है। लेकिन देखिए उसके पहले आपको नोट में कुछ बताया गया। नोट में क्या बताया गया है कि देखिए बताया जाता है कि भारतीय संविधान को जो है ना सात मौलिक अधिकार प्राप्त था। अगर भारतीय नागरिकों को बात करें तो पहले जो है ना सात मौलिक अधिकार लोगों के पास था, लेकिन बाद में क्या हुआ कि इसमें चौवालीस, चौवालीसवां जब संविधान संशोधन हुआ था ना, चौवालीसवां संविधान संशोधन जब हुआ था 1978 में, तब संपत्ति के अधिकार को जो है ना मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया था। किसको? संपत्ति के अधिकार को जो है मौलिक अधिकार के सूची से हटा दिया गया और इसे कानूनी अधिकार में रखा गया, और इसको जो है ना कानूनी अधिकार में रखा गया, ठीक है। और इस प्रकार जो है वर्तमान में छह मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। और अभी की अगर बात करें तो भारतीयों को जो है ना अभी मात्र कितना अधिकार प्राप्त होता है? छह मौलिक अधिकार प्राप्त होता है, ठीक है। अब देखिए पहला आता है समानता का अधिकार। क्या आता है? समानता का अधिकार, इसको हम बोलते हैं हम लोग राइट टू इक्वालिटी, है ना। अब देखिए समानता का अधिकार किसको कहते हैं? देखिए बताया गया है कि भारतीय संविधान के चौदहवें अनुच्छेद से अठारहवें अनुच्छेद में समानता का अधिकार निहित है। इसके अनुसार राज्य के किसी भी नागरिक के साथ जाति, नस्ल, लिंग, जाति, जन्म स्थान, वर्ण आदि के आधार पर किसी प्रकार के भेदभाव नहीं किया जा सकता, ठीक है। जैसे कि देखिए बताया गया है कि हमारा समाज होता है, हमारा समाज में हम लोग सब देखते हैं कि लोगों को जाति के आधार पर बांटा जाता है, धर्म के आधार पे बांटा जाता है, ठीक है, नस्ल के आधार पे बांटा जाता है। तो यहाँ बताया गया है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत में जो है ना सब लोग क्या हैं, एक समान है। किसी को भी जाति के आधार पे आप कुछ बोल नहीं सकते हैं, किसी जाति के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, नस्ल के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते हैं, या तो जन्म स्थान या वर्ण के आधार पर आप भेदभाव नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर ऐसा भेदभाव अगर आपके साथ कोई करता है तो आप क्या कर सकते हैं, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, ठीक है। ये आपको अधिकार प्राप्त है, ठीक है। देखिए बताया गया है कि भारतीय संविधान में सभी नागरिकों को कानून के समक्ष समानता का अधिकार प्राप्त प्रदान किया गया, ठीक है। अब भारतीय संविधान में जो है ना सभी नागरिकों को जो है कानून के समक्ष समानता का अधिकार प्रदान किया गया है, ठीक है। फिर देखिए दूसरा जो है, दूसरा क्या है, स्वतंत्रता का अधिकार। दूसरा क्या है, स्वतंत्रता का अधिकार, जिसको हम लोग बोलते हैं राइट टू फ्रीडम। क्या है, राइट टू फ्रीडम। अब देखिए बात, बात आता है यहाँ पे स्वतंत्रता का अधिकार, तो हम लोग किसको कहते हैं स्वतंत्रता का अधिकार? देखिए स्वतंत्र का मतलब क्या होता है, आजाद। मीन्स कहने का मतलब हम लोग आजाद हैं, हम लोग अपने मन से कुछ भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि हम लोगों को कोई बोलेगा, दबोचेगा कि हम लोग तुमको ये करना है तो यही करना है, ऐसा है क्या? नहीं है। जैसे मान लीजिए हम कहीं काम करने के लिए गए, हमको लग रहा है कि नहीं यहाँ पे अब नहीं काम करना चाहिए, तो वो जोर आपको नहीं करेगा, ठीक है। आपका मन है तो आप यहाँ से जा सकते हैं, और अगर आपको रोकने का प्रयास करता है तो आप क्या कर सकते हैं, उसके खिलाफ केस फाइल कर सकते हैं, ठीक है।
देखिए, बताया गया है कि स्वतंत्रता के अधिकार को भारतीय संविधान के 19वें अनुच्छेद से 22वें अनुच्छेद में वर्णित किया गया है। इसमें देश के नागरिकों को कई प्रकार के मौलिक स्वतंत्रता प्रदान किया गया। इसमें जो है ना, देश के नागरिकों नागरिकों को जो है कई प्रकार के मौलिक अधिकार प्राप्त किया गया, ठीक है, प्रदान दिया किया गया। जैसे कि विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, भ्रमण करने की स्वतंत्रता, व्यापार एवं व्यवसाय करने की स्वतंत्रता, अहिंसा पूर्वक सम्मेलन की स्वतंत्रता, समुदाय एवं संघ निर्माण करने की स्वतंत्रता, ठीक है। ये सब स्वतंत्रता जो है, ये सब आज़ादी जो है लोगों को प्राप्त होता है। जैसे मान लीजिए हम चाहते हैं कि हम एक ग्रुप बना लें, तो आप ग्रुप बना सकते हैं, ऐसा आपको कोई नहीं बोल सकता कि नहीं आपको ग्रुप नहीं बनाना है, ठीक है। आप चाहते हैं कि हमको भ्रमण करवाना, आंदोलन करना है, ठीक है, तो आप भी करवा सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं। आप चाहते हैं कि हमको व्यापार करना है तो आप व्यापार भी कर सकते हैं, व्यवसाय भी कर सकते हैं, इसमें आपको कोई रोक टोक नहीं है, ये आपको अधिकार प्राप्त होता है, ठीक है। अब देखिए तीसरा जो मौलिक अधिकार है वो है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। क्या है? धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। मीन्स धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार कहने का मतलब है कि आप कोई भी धर्म को मान सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप मुस्लिम धर्म के हैं, आप क्या मुस्लिम धर्म के हैं, ठीक है, तो आपको ऐसा नहीं, जरूरी नहीं है कि आप मुस्लिम धर्म में ही रहेंगे, सो आप कोई भी धर्म को मान सकते हैं। आप मुस्लिम धर्म में होकर के हिंदू धर्म को भी मान सकते हैं, या तो हिंदू धर्म में होकर के मुस्लिम धर्म को भी मान सकते हैं। तो ये आपको अधिकार प्राप्त है, आप इसके लिए स्वतंत्र हैं, आप कोई भी धर्म को मान सकते हैं। यह अधिकार भी दिया गया हम लोग को मौलिक अधिकार में। तो देखिए बताया जाता है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 तक धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार को स्थापित किया गया है। भारतीय संविधान निर्माताओं के अनुसार से धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार एक मौलिक अधिकार होता है। इसमें प्रत्येक नागरिकों को अपने धर्म की शांतिपूर्वक प्रचार एवं प्रसार करने के अधिकार प्रदान किया गया, ठीक है। देखिए बताया गया है कि इस, इस अधिकार में जो ना लोगों को ये भी बताया गया है कि आप कोई भी कोई भी धर्म को अपना सकते हैं और कोई भी धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते हैं, उसमें आपको कोई रोक टोक नहीं है, ठीक है। फिर देखिए आगे बताया गया है कि धार्मिक स्वतंत्रता का अर्थ है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म का चुनाव कर सकता है। धार्मिक स्वतंत्रता कहने का मतलब है कि कोई भी व्यक्ति जो है ना किसी भी धर्म का चुनाव कर सकता है और निस्संदेह कर सकता है, उसमें से कोई भी उसको कुछ बोलेगा नहीं, ठीक है। तथा कोई भी व्यक्ति जो है किसी भी धर्म का पालन करने या ना करने के लिए बाध्य नहीं है। उसके साथ साथ मान लीजिए कोई मुसल, मुसलमान धर्म का है, ठीक है, और वो चाहेगा कि हम हिंदू धर्म में आ जाए, तो ऐसा नहीं कोई बोलेगा कि आप आपको मुस्लिम धर्म में ही रहना है, ठीक है, आप इसके लिए बाध्य नहीं, आप कोई भी धर्म अपना सकते हैं, ठीक है। देखिए आगे बताया गया है कि संविधान के अनुच्छेद 25 में यह कहा गया है कि भारत के प्रत्येक व्यक्ति को किसी भी धर्म को मानने, आचरण करने तथा धर्म का प्रचार प्रसार करने की स्वतंत्रता दिया गया है, ठीक है। मतलब संविधान के अनुच्छेद 25 में यह कहा गया है ना कि भारत के प्रत्येक व्यक्ति को जो है ना किसी भी धर्म को मानने का, आचरण करने का और धर्म का प्रचार प्रसार करने का जो है आज़ादी दिया गया। आप कोई भी धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते हैं, ठीक है।
फिर देखिए चौथा जो मौलिक अधिकार है वो क्या है? शोषण के विरुद्ध अधिकार। क्या है? शोषण के विरुद्ध अधिकार। शोषण के विरुद्ध कहने का मतलब है कि मान लीजिए आप कहीं कोई कहीं काम करने के लिए गए हैं, जैसा कि गरीब लोगों के साथ होता है, गरीब लोग कहीं काम करने के लिए जाते हैं, ठीक है, वो दिन भर काम करते हैं लेकिन उसको कम पैसा दिया जाता है, ठीक है, उसको मारा जाता है, पीटा जाता है, है ना, तो शोषण किया जाता है उसका। तो आप शोषण उसका क्या कर सकते हैं, उसके खिलाफ केस भी फाइल कर सकते हैं। अगर आप पे अत्याचार कोई करता है तो उसके खिलाफ भी आप क्या कर सकते हैं, केस कर सकते हैं, ठीक है। देखिए बताया गया है कि शोषण के विरुद्ध अधिकार को भारतीय संविधान के तेईसवें अनुच्छेद से चौबीसवें अनुच्छेद तक वर्णित किया गया है। इसमें मुख्य रूप से समाज के कमजोर वर्गों की रक्षा हेतु प्रावधान में किया गया है, ठीक है। देखिए इसका जो बनाया गया है इसको, ठीक है, वो किसके लिए किया गया है, समाज में जो कमजोर वर्ग होते हैं ना उसके रक्षा के लिए किया गया है, क्योंकि जो बड़े वर्ग के लोग होते हैं ना वो हमेशा कमजोर लोगों को क्या करते हैं, दबाने का प्रयास करते हैं, उसका अत्याचार करते हैं, उसका शोषण करते हैं, ठीक है। बताया गया है कि शोषण के विरुद्ध मौलिक अधिकार देश में निम्न वर्ग के लोगों, नागरिकों की रक्षा करते हैं तथा उसे सुरक्षा भी प्रदान करते हैं, ठीक है। शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है, मौलिक अधिकार जो है वो क्या करता है, निम्न वर्ग के जो नागरिक है ना उसका रक्षा करता है और उससे उसको सुरक्षा भी प्रदान करता है, ठीक है। तो बताया गया है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 24 में यह कहा गया है कि 14 वर्ष से कम उम्र के वाले के बच्चे को जो है ना कारखाने में कार्य नहीं करवा सकते। और ये इसमें बताया गया है कि 14 वर्ष से जो कम उम्र के जो लोग हैं ना, बच्चे जो हैं, उसको कारखानों वगैरह में काम नहीं करवाना है, ठीक है। और अगर ऐसा करवाया जाता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई भी किया जाएगा। फिर देखिए आगे में जो पांचवा जो आपका मौलिक अधिकार है वो क्या है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहने का मतलब है कि, कि मान लीजिए कि आप देश के नागरिक हैं, ठीक है, आपका कुछ मांग है तो आप अपने मांग को पूरा करने के लिए क्या कर सकते हैं, सर्वोच्च न्यायालय या तो उच्च न्यायालय में भी शरण ले सकते हैं, वहां पे भी जा सकते हैं, ठीक है, अपने मांग को लेकर के। मान लीजिए आप कोई केस में गिरफ्तार हो गए, है ना, आप कोई केस में गिरफ्तार हो गए और वो केस मतलब आ, आप उसमें निर्दोष हैं, ठीक है, तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, शरण ले सकते हैं, किसमें, सर्वोच्च न्यायालय में जाकर के मांग कर सकते हैं कि हम क्या हैं, निर्दोष हैं, और उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबूत देना पड़ेगा, ठीक है। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, संवैधानिक संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। देखिए बताया गया है कि भारतीय संविधान में संवैधानिक उपचारों के अधिकार की व्याख्या अनुच्छेद 32 में किया गया है। इसमें देश के नागरिक अपने अधिकारों की मांग की पूर्ति करने एवं उसे लागू करने हेतु सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय की में शरण ले, ले सकते हैं, ठीक है। बताया गया कि भारतीय संविधान में न्यायालयों को यह अधिकार प्राप्त है कि यह वह कार्यपालिकाओं द्वारा किए जाने वाले सभी अवैधानिक कार्यों को अधिकार के विरुद्ध घोषित कर सके, ठीक है। मतलब कहने का मतलब यही है कि मान लीजिए आप कुछ चीज़ को पास करवाना चाहते हैं, ठीक है, आपका कुछ मांग है, है ना, तो आप संविधान के द्वारा क्या कर सकते हैं, अपने अधिकारों की मांग कर सकते हैं न्यायालयों न्यायालयों के सामने में, ठीक है। आगे देखिए, छठा जो आपका मौलिक अधिकार है दोस्तों वो संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार, मीन शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार आपका है। मतलब आप शिक्षा के मामले में स्वतंत्र हैं, आप कोई भी शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, कोई भी संस्कृति का पालन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको जो पढ़ाया जाएगा वही आपको पढ़ना है, तो ठीक है, आप उसके लिए स्वतंत्र हैं, आप कोई भी शिक्षा का ग्रहण कर सकते हैं, ठीक है। देखिए बताया गया है कि भारतीय संविधान में संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकारों को अनुच्छेद 29 से लेकर के 30 तक व्यवस्थित किया गया है। इसमें मुख्य रूप से देश के सभी नागरिकों को एक समान संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया, ठीक है। और इसमें जो है ना मुख्य रूप से सभी देश के नागरिकों को जो है ना एक समान संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार प्रदान किया गया। संस्कृति एवं शिक्षा के अधिकार में प्रत्येक नागरिकों को जो है ना अपने भाषा एवं लिपि को सुरक्षित रखने का अधिकार दिया गया, ठीक है। और इस, इसके अंतर्गत जो है ना लोगों को ये बताया गया है कि आप अपनी संस्कृति को बचा के रख सकते हैं, अपने भाषा को बचा करके रख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा संस्कृति एवं शिक्षा के अधिकार में राज्य द्वारा संचालित मान्यता प्राप्त एवं सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थाएं भी किसी भेदभाव से सभी वर्गों को समान रूप से शिक्षा का अवसर प्रदान कर सकते हैं, ठीक है। मतलब बताया गया है कि इसके अलावा जो है शिक्षा एवं संस्कृति के क्षेत्र में जो है ना कोई भी आपको कुछ बोल नहीं सकता है, ठीक है। आप कोई भी शिक्षा को अपना सकते हैं और उसके लिए आप क्या है स्वतंत्र है, आप कोई भी संस्कृति को अपना सकते हैं, ठीक है, उसके लिए आप क्या है स्वतंत्र हैं, ठीक है। आप अपने संस्कृति का प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं, निसंदेह रूप से कर सकते हैं, इसमें आपको कोई रोक टोक करेगा नहीं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि मौलिक अधिकार कितने हैं और क्या-क्या मौलिक अधिकार हैं, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, उसके साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।